और क्रेटा, क्याल, बढ़िया, कॉम्पटेटर है दुमारा स्वागत आपका ड्राइव स्पार्क में, मैं हूं प्रोमीत राजम चला रहे हैं दी ओल न्यूस कौरा कुशाक अब आप वीडियो को देखते रहे हैं, कहीं मत जाएगा क्योंकि हम आपको इस all new mid-size SUV के बारे में सब कुछ बताएंगे तो चलिए बात करते हैं गाड़ी के front end के बारे में और यहाँ पर आप नूरिस करोगी कि आपको काफी सारा black out element मिलेगा आप सबसे पहले आप नूरिस करो यह एड़ लाइट काफी स्लीक है यहाँ पर DRL दिये गहें लेकिन पूरा unit जो है blacked out है और वो इसलिए व्यूकि आपको हाई और लो भीम के लिए एक प्रोजेक्टर सेट अप मिलेगा जो कि यहाँ है और यहाँ पर इंडिकेटर मिलेग बात करें chrome की तो आप देख सकते हो grill के 4 तरफ chrome है यहाँ पर chrome के accents मौजूद है logo भी chrome में और काफी सारा chrome जो है काफी premium look जो है chrome के साथ इस गाड़ी को दिया गया है और यहाँ पर notice करोगी कि इसको मिलता है dual tone का bumper और hood पे अगर lines और creases देखेंगे तो यह गाड़ी को सामने से काफी जादा muscular बनाती है तो चलिए बात कते हैं गाड़ी के side profile के बारे में और यहाँ पर सबसे पहली जाब notice करोगे कि इसको काफी lines और creases मिलते हैं जो कि आगे fender से चालू होता है और पीछे के tail light तक हतम हो रहे हैं आप देख रहे हैं यह दो lines है यह गाड़ी को थोड़ वील का size और वील का design जो है गाड़ी के overall size के साथ काफी अच्छे से blend हो रहा है और आपको यहाँ पे roof rail मिलेगा जो की functional है body colored ORVM integrated indicator के साथ sunroof मिलेगा और यहाँ पे देख सकते हो आप black threading जो है गाड़ी के चारतरब मौझूद है जो गाड़ी को थोड़ा सा bulky और थोड़ा और यहां सबसे पहले चीज़ आप नोडिस करोगे यह जो split tail lamp unit है काफी अच्छा सा इसमें इसके अंदर के तरफ आप कोई matrix के design भी विलेंगे जो मलब देखने में काफी अच्छा लगता है LED और halogen का mix and match है पूरा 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 LED unit नहीं है यह chrome की बात करे तो आप देख स कोड़ा का जो है बैजिंग मिलता है across the boot आपको एक वाइपर मिलेगा along with the washer stop light और वहां पर आपको एक black color का shark fin antenna मिलेगा अब बात करें इसके camera की तो यहां पर इसको camera मिलता है parking sensors मिलते adaptive guideline नहीं है पर camera की quality काफी अच्छी है उसी के साथ आपको मिलता है आगे के जैसे same dual tone bumper पी 385 liters of boot space मिलेगा आपको 60 40 split भी मिलेगा यहां पर तो आपको अगर और जगे चाहिए आपके लगेज करता है आपको वाला साइड करना है कि वाला साइड करना है तो एक बर आपने नीचे कर दिया तो आपके पास और जगे हो जाएगी लगेज के लिए and usually boot lid यहां से बन करते अब आपको यह नोटिस होगा कि यहां पर काफी जादा स्पेस है कैबन में सबस्क्राइब बनाता है बात करें सॉफ्ट अपना यह अपना यह अलबो प्लेस करते हैं सिर्फ उस पर सॉफ्ट अच्बोर्ट पर पैनल पर फ्लास्टिक क्यूज हो है और हर जगे पर लेकिन सॉफ्ट अच्बोर्ट पर तो थोड़ा अच्छा होता क्रोम काफी जादा है गाड़ी में देख सकते हैं इसी के चावड़ा तरफ एक लाइन रन कर रही है ऐसे स्टेरिंग के उपर है प्लास डोर हैंडल्स पर तो क्रोम वो काफी एक प्रीमियम सा फिनिश दिया ह और जो बटन्स और डाइल्स हैं यहां पर वो भी आपके क्रोम में फिनिश्ट हैं जो की काफी एक अच्छा सा लुक देता है बात करें बटन्स की तो यह जो स्टेरिंग वील है यह टू स्टेरिंग वील है और यहां पर नीचे आपको एक लिप एक बंप दिया जाएगा उसके वैसे यह जो स्टेरिंग वील है पूरा कंप्लीट लगता है यह जो काफी सारी इंफर्मेशन भी मिले की गारी के बारे में वेक चीज जो मेरे को पसंद मी आई वो यह है कि आपके पास यहां पे डेडिकेटेड मतलब एक वॉल्यूम बटन जो होता है या तो स्क्रो इन फिर आप उसको कर सकते है अगे बीचे धीक नीचे आपको मिलें एकम एकम और एकशे him but anyway, यह भी अच्छा है, तो आपको राइट-hand साइड पर स्पीरोमिटर मिलता है, लेफट-hand साइड पर टैकोमिटर मिलता है, दो डायल मिलते हैं आपको एक टेमपरेचर के लिए और एक फ्यूल गेज के लिए, और बीच में आपका एक M.I.D. स्क्रीन मौजल है जिसमें दो सेटिंग है आपके पास, बरी कूल फीचर, बात करने सीट की, तो सीट जो है मैनुवली अज़स्ट कर सकते हो आप, लेकिन सिफ ड्राइवर को यह हाइट अज़स्टर मिलता है, काफी कमफ़र्टबल सीट है, स्टेरिंग वील भी आप देख सकते हो, यहाँ पर स्टेर मैं आराम से पैर फैला के भी बैठ सकता हूँ, और जो सीट की कुशनिंग है, वो काफी अच्छी है, काफी डीसन अंडर थाय सपोर्ट है, काफी डीसन बैक रेस्ट है, और यहाँ पर आपको AC वेंट मिलेगा है, यहाँ पर दो जो की कैबिन को रिली जल्दी ठंडा कर दे सकते हो और यहाँ पर यहाँ पर आपको कोई इसे ट्रांस्मुन टानल वगरा नहीं है, तो तीन लोग आप सकते हैं लेकिन अगर आप दो लोग जा रहे तो आप यह आम्रेस डिप्लॉय करिए और आप रहाम से हाथ पर रखके जा सकते, इसमें दो कॉपोल्डर भी पर आप बाहर का विदर एंजॉय कर सकते हैं पीछे बैठके, अब हम आचुके हैं ड्राइविंग सीट पे स्कॉड़ा कुशा के और सबसे पहले मैं आपको इसका एक एंजिन ब्रीफ दूंगा, तो यह पावर होता है एक वन लीटर टीएसाइ टबो पेट्रोल एंजिन से जो की पंप आउट कता है 114 भीएसपी ऑफ पावर और 175 अनम आफ पीक टॉक, अब यह जो एंजिन है, यह मेटेड है, एक 6-speed manual gearbox है, जो हम लोग आच चला रहे हैं वो एक manual gearbox है, इसके लावा आपको एक 6-speed टॉक कंवर्टर आटमाटिक गिरबोक्स भी मिलेगा इसके साथ, वो वेरिंट हम लोग बाद में चलाएंगे, क्यों हम लोग मिला नहीं, और इस एंजिन के लावा आपको एक और 1.5 लीटर का एक एंजिन मिलता है, जो की अगें TSI टॉबो चार्ज एंजिन है, और वो प्रडूस कता है 147 भीएसपी और 250 अनम आफ टॉक, और वो आपको मि लॉट है, तो काफी लॉंग थ्रो नहीं है गेर का, तो उसे साब से आप काफी क्विक शिफ्टर नहीं बोलेंगे, लेकिन कंपेट वो अधर मैनुल कास काफी क्विक शिफ्ट करती है गाड़ी, और क्लच जो है वो गाड़ी का एक्स्ट्रीम लाइट है, तो क्लच की बात करें, तो actually stop and go ट्राफिक में आपको city में दिक्कत नहीं होगी, तो सब कुछ नया होगा, सब कुछ हलका होगा, but anyway, मैंने ऐसी भी गाड़िया चलाई है, जो नहीं है, showroom से निकली है, और उनका क्लच बहुत ही जादा भारी है, heavy है, so being a petrol car and a 1-liter engine, यह क्लच बहुत ही अच् पूरा control है इस gearbox का, तो उस हिसाब से आप पूरा RPM को red line कर सकते हैं, red line ही all the way 6000 तक होती है, लेकिन उतना करने की जरूरत नहीं है आपको, because obviously, I mean यह गाड़ी बहुत ज्यादा, एक luxurious गाड़ी है, इसमें feature loaded गाड़ी है काफी, तो आप इसको भगा सकते हो, ऐसी बात नहीं है, बट भगा के क्या ही करोगे, आप इसमें अराम से cruise करिए, गाने सुनिए, आपके पास quarter audio का पूरा system है, तो यह सब कुछ चीज़े गाड़ी के बारे में बहुत अच्छी हैं, आप बात करते हैं, इसके suspension की, तो suspension setup जो है, वो आपका slightly softer side पे है, कंपनी ने इसी लिए softer side पे क कि आपकी गाड़ी handle नहीं करेंगे अच्छे से, लेकिन इसमें वो case नहीं है, body roll है, काफी हलका है, इसमें क्योंकि एक SUV है, obviously heavy vehicle है, तो body roll है, लेकिन गाड़ी काफी अच्छे से handle करती है, especially straight line में यह गाड़ी काफी fast है, काफी stable है, और यह 215 mm के tires है, वो काफी stability provide करते हैं, अच्छा है, मतलब आपको इतना जादा confidence देगा आपको, कि आप बारिश में भी आप आराम से इस गाड़ी को भगा सकते हैं, लेकिन आपको पता है, आप टैप करोगे brake, तो गाड़ी वहीं की रुख जाएगी, and to be very honest, brakes are absolutely fantastic, and बारिश में आपको दो चीजे जो है, वो दे आपके brakes अच्छे होगे, तो आपको कोई टेंचल लिंगी ज़रुती है, and ये कुछाग exactly वही चीज़ दिलिवर करती है, because अभी आप देख सकते हो, बारिश हो रही है, and अगर मैं एकदम से मैं brake मारूंगा, तो it is so responsive, मैंने पूरा brake मारा भी नहीं, I just tapped the brake, अब पूरा मार का option मिलता है, heated seat का option नहीं मिलता है, क्योंकि भाई देखो, to be very honest, गर्मी जो है नहीं जहल सकते है, ठंडा के एक बार जहल लेंगे, लेकिन गर्मी जहलना is, like, especially आप अगर महराश्य में या मुम्माई में रह रहे हैं, उस गर्मी के साथ जब humidity होती है, तो मैंने बहुत ज़ So, ventilated seats मैं तो मानता हो, ठीक है, थोड़ा सा चार्ज करिए, लेकिन हर एक गाड़ी में ventilated seat होना चाहिए, especially driver side, because driver is the one, जो थोड़ा comfortably होके चलाएगा, तो अच्छी बात है, तो, हाँ दूस्तों, काफी feature loaded गाड़ी है, यहां पे touch screen, आपको 10.1 का touch screen मिलता है, प्लस यहां पे आपको एक wireless mobile charging मिलता है, steering wheel की बात करें, तो यह वो same steering wheel है, जो हम लोगों ने नई वाली Octavia में देखा था, तो two spoke steering wheel है, and steering mountain controls भी काफी अच्छे से इसमें placed है, अच्छी same, वही same steering wheel है, steering का response जो है, वो काफी अच्छा है, काफी easily lane जो है shift करती है, left to right, and actually मैंने दूस्किया कि हलके speed में steering wheel थोड़ा हलका लग रहा है, लेकिन जैसे मैं अगर आप triple digit speed कर रहे हो, उसमें अगर आप left right maneuver, तो मिरे को ऐसा लगा कि steering wheel में शायद थोड़ा सा weight वो put on हो गया, अब पता नहीं क्यों अगर वो हुआ है, तो अच्छी बात है, क्योंकि थोड़ा सा heavy steering wheel at high speeds is necessary, का पूरा setup जो है बढ़िया है, गाड़ी feature loaded है, एक बार यह launch हो जाएगी, तो यह rival करेगी अपनी Indy Creta, Kia Seltos और जो भी mid-size SUV है इंडिन मार्केट में उसको, तो दोस्तों यह थी Skoda की all new pushart mid-size SUV and I hope मैंने गाड़ी आपको अच्छे से explain करिए, आपको अगर इस SUV के बारे में देजिए और हम लोग आपको इसका reply जरूर देंगे, तब तक के लिए अगर आपको इस वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करिए, मैं प्रमीट साइन आट करता हूँ, see you next time, thank you so much for watching, take care and be safe. आपको गारी में ह